ओम शांति। आज का हमारा विषय है अपनी सूरत से बाप की सीरत को प्रत्यक्ष करो। ब्रह्मा बाप का इस ड्रामा में विशेष पार्ट है। जैसे आप सभी बच्चों का ब्रह्मा बाप से दिल का स्नेह है, ऐसे ही ब्रह्मा बाप का भी एक एक बच्चे से अति स्नेह है। जैसे आप बच्चे साकार दुनिया में रहते हुए ब्रह्मा बाप के गुण और कर्तव्य का वर्णन करते हो, ऐसे ही ब्रह्मा बाप वतन में एक एक बच्चे की विशेषता का, सेवा का गुणगान करते हैं। तो क्या ब्रह्मा बाप की अव्यक्त आवाज आप बच्चों तक पहुंचती है? अमृत वेले से लेकर के आप जो मीठी मीठी रूह रिहान करते हो और कभी-कभी उलाहने भी देते हो, तो उनको सुन सुन करके ब्रह्मा बाप खुश होते रहते हैं और कहते रहते हैं, वाह बच्चे वाह, वाह बाप को प्रत्यक्ष करने वाले बच्चे वाह। क्या आप जानते हो ब्रह्मा बाप की आपसे विशेष कौन सी आशाएं हैं? ब्रह्मा बाप की बच्चों के प्रति विशेष यही आशा है कि जो भी कोई आपको देखे तो आपको ना देखे, लेकिन आप में बाप को देखे, आपके द्वारा बाप की सीरत दिखाई दे, उनके दिल से निकले कि हमारा बाप आ गया। ब्रह्मा कुमारियों का बाप नहीं, हमारा बाप। तभी प्रत्यक्षता का नगाड़ा बजेगा और मीडिया के साधनों द्वारा भी आवाज गूंजेगा कि आ गया, आ गया, तारने वाला आ गया। अभी एक कदम उठा है, नाम प्रत्यक्ष हुआ है। कहते हैं ब्रह्मा कुमार कुमारियां अच्छा काम करते हैं, विद्यालय की भी महिमा करते हैं, ज्ञान को भी अच्छा समझते हैं, ज्ञान सुनकर के खुश भी होते हैं और ये भी कहते हैं कि आप जैसा काम कोई और नहीं कर सकता। लेकिन अभी ये स्पष्ट नहीं हुआ है कि इनके पीछे स्वयं बाप दादा है। ये तो वो मानते हैं कि इनका बैकबोन कोई बहुत पावरफुल आत्मा है, लेकिन स्वयं भगवान है और हम भी भगवान से वर्षा ले लें, ये दीवार अभी पूरी तरह से हटी नहीं है, ये भी हटनी है।
अभी एक कदम सहयोग का बढ़ाने लगे हैं, लेकिन दूसरा कदम है कि खुद भी बच्चे बन जाएं और वर्षा लेने की लगन लगाएं। जब दोनों कदम मिल जाएंगे तब नगाड़ा बजेगा। जैसे कार्य की महिमा करते हैं ऐसे करण करावनहार की महिमा करें। वो भी दिन आया कि आया। आप बच्चों को भीतर के नेत्र से वो दिन दिखाई दे रहा है ना। बाप और दादा बेहद के बाप दादा हैं और विश्व की सर्व आत्माओं को वर्षा देने आए हैं। किसी को मुक्ति का मिलेगा, किसी को जीवन मुक्ति का मिलेगा, लेकिन मिलेगा सबको, वंचित कोई भी नहीं रहेगा। भले ही योग बल के द्वारा अपने पाप कोई ना भी काट सके, लेकिन हमारा बाबा है इतना पहचान लेंगे तो थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ जरूर मिल जाएगा। तो बाबा पूछते हैं कि जैसे बाबा को ये लगन है, ये संकल्प है कि सभी बच्चे बाप को पहचान लें, ऐसे आप बच्चों को भी ये शुभ भावना, शुभकामना है कि हमारे सब भाई बहनें बाप को पहचान लें, बाप से वर्षा ले लें। या आप इसी मौज में रहते हो कि हमें तो मिल गया, आपको मिल गया, ये बहुत अच्छा है, लेकिन आप रहमदिल बाप के रहमदिल बच्चे हो। अब मास्टर मर्सीफुल बनो, मास्टर दया के सागर बनो, अपनी रहम की किरणें फैलाओ। जब आप औरों पर रहम करेंगे तो आप पर रहम अपने आप हो जाएगा। कितनी 18 जनवरी बीत गई, खास ब्रह्मा बाप वतन में बैठे इंतजार कर रहे हैं कि बच्चे बाप समान बन करके वतन में आ जाए। वतन अच्छा नहीं लगता क्या? कई बच्चे तो अपनी माया के वशीभूत और कई दूसरों के माया के प्रभाव में आ जाते हैं। ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ? ये है माया को अपने भीतर बुलाना। ऐसा नहीं करो। किसी को भी माया से छुड़ाना ये बाप का काम है। आप केवल अपने तीव्र पुरुषार्थ में रहो और तीव्र पुरुषार्थ के द्वारा जब आप शुभ वृत्ति, शुभ वायुमंडल और शुभ भावना, शुभ कामना फैलाओगे तो वो भी माया से मुक्त हो जाएगा। अगर क्यों हुआ, क्या हुआ ऐसे संकल्प करेंगे तो ना आप छूटेंगे ना वो छूटेगा।
इसलिए क्यों क्या इसको विदाई दो, फुल स्टॉप लगाओ, बिंदु लगाओ। क्योंकि जब आप क्यों क्या करते हो तो व्यर्थ का खाता प्रारंभ हो जाता है, और व्यर्थ का खाता प्रारंभ हो जाता है तो समर्थी चली जाती है, और जब समर्थी चली जाती है तो माया भिन्न भिन्न परिस्थितियां क्रिएट करके आपको अपना ग्राहक बना लेती है। इसलिए क्यों क्या के द्वारा व्यर्थ का खाता बनने ही मत दो। बाप दादा का हर एक बच्चे के साथ दिल का प्यार है, कहने का प्यार नहीं है, लेकिन दिल का प्यार है। बाप दादा ने बच्चों के कई खेल देखे हैं, कई रंग देखे हैं, देखते रहते हैं। अभी अभी कहेंगे ओ बाबा, मीठे बाबा, आपसे इतना प्यार है, आप ही हमारा संसार हो, आप ही हमारे सब कुछ हो, हम आपको एक सेकंड भी नहीं भूल सकते। और अभी अभी देखो कोई बात आई तो जैसे कि भूत आ गया। बात नहीं आती है, भूत ही आता है। और बाप दादा के पास बच्चों के भूत वाले बहुत सारे फोटो हैं। एक यादगार भी है ना भूतनाथ का। तो बाप दादा देखते रहते हैं कैसे भूत आया, कहाँ से आया, कैसे भगाया, यही खेल देखते रहते हैं। और कई बच्चे तो फिर दिल शिकस्त भी हो जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं। तब बाप दादा को संकल्प आता है कि किसी के द्वारा संजीवनी बूटी दे करके इसको सुरजीत करें, लेकिन वो माया में इतने मस्त रहते हैं कि संजीवनी बूटी को भी देखते ही नहीं। तो बाबा कहते हैं बच्चे मूर्छित होने में इतना मस्त मत हो जाओ, थोड़ा होश रखो, थोड़ा होश रखोगे तो बच जाओगे। वास्तव में माया की भी परख चाहिए, उसको पहचानने की भी शक्ति चाहिए, ताकि दूर से ही पहचान सको और कैच कर सको कि अभी पेपर आने वाला है और पहले से ही समर्थ हो जाओ। कई बच्चे बाप दादा को लिखते हैं कि बाबा आज माया आई और हमने भगाया। तो बाबा पूछते हैं माया आई ही क्यों?
उसको आने का रास्ता क्यों दिया? उसको छुट्टी दे रखी है क्या कि कभी-कभी आया करो? या उस पर रहम आ जाता है कि बेचारी आधा कल्प की साथी है, चलो आने दो। माया पर रहम मत करो, इतनी जो आत्माएं हैं उन पर तो पहले रहम कर लो। बाप दादा को निश्चय ही है कि बच्चों को विजयी हो ही जाना है। जो भी कोई देखे तो वो आपके मस्तक पर विजय का तिलक देखे और वो महसूस करे कि ये एक एक सचमुच विजयी रत्न है। पास होने के लिए तीन सर्टिफिकेट जरूरी हैं। एक खुद से खुद की संतुष्टता का, दूसरा बाप की संतुष्टता का और तीसरा परिवार की संतुष्टता का। ये मत सोचना कि बाप तो हमसे संतुष्ट है ही नहीं, परिवार की संतुष्टता भी बहुत जरूरी है, उसके बिना भी काम नहीं चलता है। और यहाँ अगर परिवार संतुष्ट रहेगा तो भक्त लोग भी द्वापर युग में आपकी संतुष्टता से पूजा करेंगे, दिल से पूजा करेंगे, दिखावे की पूजा नहीं करेंगे। तो वर्तमान समय आप केवल एक जन्म की नहीं, लेकिन आधा कल्प के प्रारब्ध बना रहे हो, पूज्य के भी प्रारब्ध बना रहे हो और राज्य के भी प्रारब्ध बना रहे हो, सारे कल्प के प्रारब्ध बना रहे हो। कई बच्चे सोचते हैं कि बाप तो हमारा है ही, हमारा काम तो बाप से ही चल जाएगा। लेकिन नहीं, देखो बाप का भी परिवार के साथ कितना प्यार है। तो फॉलो फादर, बाप बच्चों से इतना प्यार करता है तो आपको भी भाई बहनों से रूहानी प्रेम रखना है। साकार की कहानियां सुनी है ना, ये जानते थे कि आज इस बच्चे ने गलती की है, लेकिन जानते हुए भी उस बच्चे को दिल का प्यार देते थे और प्यार दे करके फिर उसकी गलती उसको बताते थे। तो वो बच्चा समझ जाता था कि बाबा का मेरे से बहुत प्यार है और उस प्यार की शक्ति से अपनी गलती को रियलाइज कर लेता था और उसमें खुद को परिवर्तन करने की शक्ति आ जाती थी। तो आप बच्चों को भी बाप को फॉलो करना है।
आप बच्चे भी अगर कोई कमजोर आत्मा है तो उसको सहयोग दो। कैसे सहयोग दोगे? केवल ज्ञान सुना करके सहयोग नहीं दोगे, केवल शिक्षा से सहयोग नहीं दोगे, क्योंकि आज के समय में कोरी शिक्षा कोई नहीं सुन पाता, कोई नहीं सुनना चाहता। इसलिए रहम करो, शुभ भावना रखो, उसके बाद उसको शिक्षा की बात कहोगे तो वो हजम हो जाएगी। क्योंकि प्यार का मतलब ही होता है, अगर कोई आत्मा माया के वशीभूत है तो अपनी शक्ति से उसको परिवर्तन कर देना, उससे घृणा नहीं करना, लेकिन रहम दिल बनना, उसको सहयोग देना, उस आत्मा के गुणों को दिल से अप्रिशिएट करना। मान लीजिए किसी में पचानवे प्रतिशत बुराई है और पाँच प्रतिशत अच्छाई है, तो पहले उस पाँच प्रतिशत अच्छाई की महिमा करो कि तुम्हारे में ये ये अच्छाई है, तुमने ये ये अच्छा काम किया है, तुम्हारे में ये बहुत गुण है। तो जब आप पाँच प्रतिशत की महिमा करेंगे तो उसमें शक्ति आ जाएगी, और फिर उसने जो कुछ ऊपर नीचे किया है वो उसको सुनाओगे तो वो प्यार से सुनेगा, वो समझेगा कि सुनाने वाला रहम दिल है, सुनाने वाला मुझ पर प्यार रखता है, शुभभावना रखता है, केवल रोब से नहीं सुना रहा, घृणा से नहीं सुना रहा, लेकिन शुभभावना से सुना रहा। तो वो शुभभावना उसके दिल को छूती है और वो बात को सुनता भी है, मानता भी है और अपने आप को बदलता भी है। इसलिए बाबा कहते हैं, बाप समान मर्सीफुल बनो, रहम दिल बनो, दया के मास्टर सागर बनो, अपने भाई बहनों को सहयोग दो। ब्राह्मणों को हम दान नहीं देते हैं, लेकिन सहयोग देते हैं। हमारे सहयोग की उंगली से अगर कोई ऊंचा उठ जाता है तो हमारे खाते में पुण्य जमा हो जाता है। तो संगम युग निरंतर पुण्य का खाता जमा करने का युग है। मनसा वाचा कर्मणा सर्व आत्माओं को सहयोग देते रहो और खाता जमा करते रहो। ओम शांति।